हेलो एवरीवन, मैं हूं आपका होस्ट अंशुमन और आप देख रहे हैं the bihar explorer. तो यहाँ पर बहुत बड़ी मीटिंग हुई थी आ, नगर निगम और स्मार्ट सिटी के जो टीम है आ, उनके बीच में, जिसमें Muzaffarpur की मेयर भी मौजूद थी। तो आपको बता दूं, तीन वार्डों में मिलेगा आदर्श वार्ड का दर्जा। इमली चट्टी में बनेगा multilevel parking. ऐसे multilevel parking के लिए और जगह ढूंढी जा रही है आ, क्योंकि पार्किंग की व्यवस्था बहुत ज़रूरी है। और मोती झील जो फ्लाईओवर है उसके नीचे से हटाए जाएंगे फुटपाथी जो दुकान है आ, जो वहाँ पर पार्किंग के लिए जगह बनाई गई है और वहाँ पे जो दुकान लगा रखे हैं उन्हें हटाया जाएगा। उन छोटे मोटे दुकानों से फ़ाइन नहीं लिया जाता था, बट इस बार तगड़ा वाला फ़ाइन भी वसूला जाएगा उनसे और वहाँ पे सही से पार्किंग की सुविधा दी जाएगी। आपको बता दें कि पार्किंग की सुविधा नहीं होने के कारण मोती झील में जितनी दुकानें हैं उनके बाहर इतनी सारी बाइक बाइक जो जमा हो जाती है उसे चलने के यानी चलने लायक भी सड़क नहीं रह जाती है, वहाँ पे इतना जाम का समस्या लग जाता है। इसी कारण से इस व्यवस्था को तगड़ा किया जा रहा है। और ये बता दूं, जो तीन वार्ड को मिलेगा आदर्श वार्ड का दर्जा, वो स्मार्ट सिटी जो वार्ड में काम कर रही है उसे छोड़कर तीन वार्ड को चयनित करेगा नगर निगम और उस पे उस तीन वार्ड पे काम करेगा और कोशिश करेगा उसे बिल्कुल एक स्मार्ट सिटी के तहत जो ये काम चल रहा है उसी के हिसाब से उसे भी बनाया जाए, यानी उन मोहल्लों को काफ़ी ऊंचे स्तर पर विकसित करने का सोच है। आ, जो सब्जी मंडी है उसके लिए आ, वो जहाँ तहाँ लगे रहते हैं रोड पे, तो उसके कारण भी काफ़ी जाम की समस्या होती है। और जो अखाड़ा घाट इधर साइड रोड का चौड़ीकरण हो रहा है, यानी फोर लेन रोड जो बन रहे हैं, उसी कारण से आ, ये सब्जी वालों को यहाँ से हटाना होगा, या फिर बहुत ऐसी जगह है जहाँ पे रोड का चौड़ीकरण हो रहा है और लोगों को काफ़ी दिक्कत भी हो रही है, तो वहाँ से सब्जी मंडी हटाकर एक स्पेशल जगह अलग अलग जगह बनाया जा रहा है। जैसे पहले तो घिरनी पोखर के अंदर सब्जी मंडी बनाया जाएगा, घिरनी पोखर में लोग जाके सब्जी की खरीदारी कर सकते हैं। और अखाड़ा घाट में ही एक जगह ज़मीन खाली है, उस काफ़ी बड़ा ज़मीन है वहाँ पे, तो वहाँ पे ही सारी सब्जी वाल सब्जी वालों को भेजने का उपाय किया जा रहा है। और आपको बता दें कि इमली चट्टी जो बस स्टैंड है उसी में ही मल्टी पार्किंग एक सुविधा बनाई जाएगी। और जैसा कि मैंने बताया, और भी ऐसे ही ज़मीन ढूंढने जा रहे हैं जहाँ पे multilevel parking बना बनाया जा सके। लापरवाही एजेंसियों का होगा डीबीआर। इसमें चार एजेंसी को चुन भी लिया गया हुआ है। इसको लेकर काफ़ी सख्ती की गई है, इंजीनियरों को भी काफ़ी फटकार लगाई गई है। आ, साथ ही कार्य आवंटन होने वाले जो एजेंसियों को काम दिया गया हुआ है उसमें ये एजेंसी लापरवाही बरत रही है। उन सभी एजेंसियों को चिन्हित कर डीबीआर के लिए नाम प्रस्तावित करने का आदेश दिया गया है और जिसमें से चार कम, जो कंपनियां हैं उन्हें उनका नाम दिया जा चुका है। डीबीआर करने से पहले इन जो कंपनी है, ये कंपनी जो है उन्हें एक और बार नोटिस भेजा जाएगा और उनसे जवाब मांगा जाएगा। ये काम सिर्फ दो ही दिन में हो जाएगा। ये अगर कंपनी जवाब नहीं देती है तो इसे डीबीआर कर दिया जाएगा। अब बात कर लें तो नगर निगम की ज़मीनों पर बनेगा कमर्शियल भवन। जो रोड पे काफ़ी नगर निगम की ज़मीनें हैं, वो भी मेन मेन इलाकों में चौराहों पर ही ये नगर निगम की जो ज़मीन है उस पर कमर्शियल भवन बनाया जाएगा। जहाँ जहाँ ज़मीन है उसे एक बार फिर से चिन्हित किया जा रहा है और जल्द ही इसकी प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। न्यूज़पेपर वाले ने तो एकदम कमाल ही कर रखा है, एकदम कोई भी गलती करती है अगर स्मार्ट सिटी कंपनी या नगर निगम तो उसे तुरंत पेपर में छाप दे रहे हैं बिल्कुल एकदम। और पेपर में देखते ही, न्यूज़ में देखते ही इसका निरीक्षण करने आ जा रहे हैं सीनियर। तो ये चीज़ न्यूज़पेपरों का काफ़ी सही लगा कि कोई भी गलती हो रही है तो तुरंत न्यूज़पेपर में डाल दिया जा रहा है। तो ये बहुत सही चल रहा है। जैसे बिना साफ़ सफाई स्लैब का निर्माण कर दिया गया था तो उसे जस्ट तीन या चार दिन पहले ही न्यूज़पेपर में दिखाया गया था और तुरंत मेयर तीन से चार दिन बाद इसका निरीक्षण करने आई हैं और बहुत फटकार लगाया है और इस काम को सही करने के लिए फरवरी तक का डेडलाइन दिया है। तो ये सबसे सही चीज़ हो रही है। जितना भी गड़बड़ी हो रहा है ये सिर्फ हिंदुस्तान नहीं, प्रभात खबर और दैनिक भास्कर ये सारे न्यूज़पेपर इस पे डिटेल्स से छापते रहे हैं। तो इसे क्या होगा, तो इसे कंपनियां काफ़ी सही तरीके से काम करेंगी। तो इसकी सख्त ज़रूरत थी Muzaffarpur को, क्योंकि लोग आवाज़ उठाते थे लेकिन ऊपर तक तो आवाज़ पहुंचता नहीं था, तो लोगों को इसी में काम चलाना ही पड़ रहा था। बट ये नया चीज़ है, ये एक से डेढ़ महीना हुआ है ये चीज़ शुरुआत होते हुए। आ, सारे न्यूज़पेपर ने ये छापना शुरू कर दिया ताकि जो भी कंपनी स्मार्ट सिटी के अंदर काम कर रही है वो गलती ना कर सके। Thanks for watching. ऐसे ही वीडियोस के लिए बने रहे हमारे साथ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।